शौकत महल भारतीय राज्य मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में स्थित एक खूबसूरत महल है। 19वीं शताब्दी के अंत में निर्मित ये महल यूरोपीय और इस्लामी स्थापत्य शैली के मिश्रण का एक उल्लेखनीय उदाहरण है। शौकत महल के बारे में कुछ और जानकारी इस प्रकार है। इतिहास। शौकत महल का निर्माण 1880 में नवाब शौकत मोहम्मद खान ने करवाया था, जो भोपाल राज्य की तीसरी महिला शासक थीं। नवाब यूरोप की गौथिक वास्तुकला से प्रेरित थे और इसे महल के डिज़ाइन में शामिल करना चाहते थे। उन्होंने एक फ्रांसीसी वास्तुकार को नियुक्त किया, जिसने महल को गौथिक और इस्लामी शैलियों के एक अद्वितीय मिश्रण में डिज़ाइन किया। वास्तुकला। शौकत महल गुलाबी और लाल बलुआ पत्थर से बना तीन मंजिला महल है। महल के बाहरी हिस्से में जटिल नक्काशी और मेहराब हैं जो डिज़ाइन पर इस्लामी प्रभाव को दर्शाते हैं। खिड़कियों और दरवाजों को सजाने वाले नुकीले मेहराबों और सजावटी जालियों में गौथिक प्रभाव दिखाई देता है। महल में एक क्लॉक टावर भी है, जिसे 20वीं सदी की शुरुआत में जोड़ा गया था। महल के अंदर हॉल और कमरों की एक श्रृंखला है जो समान रूप से प्रभावशाली है। आंतरिक भाग विस्तृत प्लास्टर कार्य, क्रिस्टल झूमर और अलंकृत साज सज्जा से सुशोभित हैं। महल में पेंटिंग्स, मूर्तियों और कलाकृतियों सहित यूरोपीय और भारतीय कला का एक अनूठा संग्रह भी है। वर्तमान उपयोग। शौकत महल वर्तमान में एक कला संग्रहालय और सांस्कृतिक केंद्र के रूप में उपयोग किया जाता है। महल की ऊपरी मंजिलों में भारत भवन संग्रहालय है, जो समकालीन भारतीय कला, रंगमंच और कविता को प्रदर्शित करता है। महल के भूतल में एक पुस्तकालय, सभागार और कई प्रदर्शनी स्थल हैं। शौकत महल का दौरा। शौकत महल भोपाल के पुराने शहर क्षेत्र में चौक बाजार के पास स्थित है। महल मंगलवार से रविवार तक सुबह 10 बजे से शाम 5 बजे के बीच आगंतुकों के लिए खुला रहता है। महल में प्रवेश का टिकट है और आगंतुकों को संग्रहालय के अंदर तस्वीरें लेने की अनुमति नहीं है। अंत में, शौकत महल यूरोपीय और इस्लामी स्थापत्य शैली के मिश्रण का एक शानदार उदाहरण है। इसका अनूठा डिज़ाइन और समृद्ध इतिहास इसे भोपाल की यात्रा करने वाले किसी भी व्यक्ति के लिए एक जरूरी गंतव्य बनाता है। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।